Hey guys, welcome back to my channel. तो चलिए chole kulche बनाने के लिए हम लेंगे इस तरीके सफ़ेद मटर, जिसे मैंने रात भर के लिए भिगो दिया था। आप चाहे तो पाँच से छः घंटे के लिए भी भिगो सकते हैं। और सबसे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और देखिए भीगने के बाद छोले कुछ इस तरीके से दिखेंगे। और उसके बाद अब हम इसमें ऐड कर देते हैं कुछ चॉप किए हुए वेजेस। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे ले रही हूँ एक बड़ा प्याज, जिसे मैंने बारीक बारीक कट कर लिया था। और इसी तरीके से आप इसमें ऐड कर सकते हैं बारीक काटे हुए टमाटर। तो जो टमाटर हैं, प्याज है, इन्हें चंक्स में हमें कट करना है, बहुत ज़्यादा बारीक नहीं करना है। तो इस तरीके से मैंने टमाटर हैं दो लिए थे बड़े साइज़ के, तो उसे भी कट करके डाल दिया है। साथ ही हम इसमें ऐड कर रहे हैं ग्रीन चिली, तो आप जितना भी तीखा खाना पसंद करते हैं उसके अकॉर्डिंग आप इसमें डाल सकते हैं। उसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे हरा धनिया, तो उसको आप अच्छे से कट करके डाल दें इस तरीके से। तो देखिए हमने सारी सब्जियां जो हैं कट करके इसमें डाल दी हैं। तो आप चलिए इसका लगाते हैं हम तड़का। तो ये हम स्ट्रीट फूड chole kulche बनाने जा रहे हैं, जो गली में हम लोग अक्सर खाते हैं, स्टॉल्स पे खाते हैं, जो कि खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं, बिल्कुल वैसा ही स्वाद हम मिलेगा। तो चलिए मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ दो चम्मच भुना हुआ जीरा है, जिसको मैंने पीस लिया था। और साथ ही इसके बाद हम ऐड करेंगे इसमें फ्रेश कुटी हुई काली मिर्च। तो काली मिर्च आप फ्रेश कुटी हुई ही लें, तो एक चम्मच जो है मैं फ्रेश कुटी हुई काली मिर्च ऐड करूँगी। काली मिर्च का जो असली फ्लेवर होता है, जो फ्रेश कुटी हुई काली मिर्च होती है, उसी से मिलता है। इसके बाद हम ऐड करेंगे रोस्टेड कसूरी मेथी पाउडर। तो कसूरी मेथी को हमने रोस्ट कर लिया था, उसे पीस लिया था, तो इस तरीके से एक चम्मच इसको ऐड कर देंगे। तो चलिए अब इसको हम लगाते हैं तड़का। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे लिए लोहे की कढ़ाई। आप लोहे की कढ़ाई ले सकते हैं, लोहे का तवा ले सकते हैं। आपके पास अगर बड़ा तवा है तो बहुत ही अच्छी बात है। तो उसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा तेल और उसके बाद इसको हम बनाएंगे नॉन स्टिक। तो इसके जो तेल हमने डाला है इसको अच्छे से चारों तरफ कढ़ाई में फैला लेंगे। तो इस तरीके से आप तेल को अच्छे से फैला लेंगे तो इससे क्या होगा, हमारी जो कढ़ाई वो नॉन स्टिक बन जाएगी, हीट प्रॉपर तरीके से पूरी कढ़ाई में जाएगी और जो असली फ्लेवर जो हम लोग market में खाते हैं ना, बिल्कुल वैसा ही मिलेगा। तो कोशिश करेंगे जो बर्तन आप लें वो आयरन का ही हो। तो इस तरीके से मैंने तेल को जो है अच्छे से चारों तरफ फैला दिया है और तेल जो है वो अच्छे से गर्म हो रहा है। तो जैसे ही तेल अच्छे से गर्म हो जाएगा उसके बाद हम सेकंड स्टेप करते हैं। अब यहाँ पे तेल भी अच्छे से गर्म हो चुका, तो गैस को सबसे पहले मैंने किया है स्लो। अब जो हमने अभी छोले बना रखे थे यहाँ पे, जिसमें हमने प्याज, टमाटर, हरी मिर्च, हरा धनिया मिक्स किया था इस और सारे मसाले ऐड किए थे, उसके बाद इस तरीके से आप इसे पलट दें कढ़ाई में और अच्छे से हल्के हाथों से इसको आप चला लें। बहुत ज़्यादा इसको प्रेस नहीं करना है, नहीं तो जो छोले हैं वो बहुत ज़्यादा मैसी हो जाएंगे। ये ऑलरेडी जो बॉईल किया था हमने वो बहुत अच्छे से बॉईल हो चुके हैं। इसको आप हल्के हाथों से इस तरीके से चला लें तो ताकि जो हमने सारे मसाले ऐड किए थे वो अच्छे से मिक्स हो जाएंगे।
तो इस तरीके से हल्के हाथों से आप इस तरीके से चला लेंगे, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनते हैं। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आपने इसे एक बार बना लिया ना और इसका जो स्वाद आएगा ना वो आप भूले नहीं भूलेंगे और इसे घर पे ही बनाना ज़्यादा पसंद करेंगे। तो इस तरीके से सभी मसालों को मैंने मिक्स कर लिया है। अब इसमें हम ऐड करें ये ग्रीन कलर का पानी, जो अक्सर आपने देखा होगा कि जो chole kulche वाले हैं अपने एक डब्बा रखते हैं जिसमें वो हरा पानी रखते हैं, वो उसमें से निकाल के डालते हैं। तो इसमें जो है मैंने अब हरा धनिया, हरी मिर्च, अदरक और नमक डाला था और इस तरीके से उसे थोड़ा सा पीस के पतला कर लिया पानी डाल के और इस तरीके से मैंने इसमें डाल दिया है। थोड़ी सी इसमें मैंने डाल दी अमचूर भी। तो इसमें आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कितना आप तीखा खाना पसंद करते हैं, कितना आप खट्टा खाना पसंद करते हैं, उसके अकॉर्डिंग आप पानी इसमें ऐड कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने एक गिलास पानी डाल दिया था और इसको अच्छे से मिक्स कर लिया। तो चलिए अब बचे हुए मसाले जो हैं वो डाल देते हैं। तो यहाँ पे दो चम्मच मैं अमचूर पाउडर डाल रही हूँ और उसके बाद हम डालेंगे इसमें अमचूर से बहुत ही अच्छा खट्टा फ्लेवर आता है और छोले खट्टे तीखे बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। इसके बाद हम डालेंगे इसमें नमक। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें, जितना भी आप जैसा भी खाना पसंद करते हैं, और इन सब चीज़ चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लें। तो है ना ये बनाना कितना ही ईजी, बहुत ही ईजी recipe है, लेकिन खाने में ही बहुत ही ज़्यादा यमी, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। और छोले की recipe मैं आपके साथ शेयर कर ही रही हूँ। इसमें डालेंगे एक चम्मच बटर या देसी घी, आप चाहे तो इसे स्किप भी कर सकते हैं। तो इस तरीके से इन सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और कुलचे की recipe मैं पहले ही शेयर कर चुकी हूँ आप लोगों के साथ, और पूरा फुल वीडियो आपको देखना है तो मैं इसका भी
डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूँगी।
इसके साथ मैंने हरी मिर्च का जो मसाले वाली मिर्च है, जो अक्सर हम लोग रेडी वाले से मांग के खाते हैं ना chole kulche के साथ, उसकी recipe भी मैं आपके साथ शेयर कर दूंगी। फुल recipe आपको मिल जाएगी। तो ये देखिए हमारे जो छोले हैं वो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बन के तैयार हो चुके हैं। इसको मैंने अभी पाँच से छः मिनट के लिए और चला दिया था और इसके बाद देखिए इसका टेक्सचर, कलर बहुत ही ज़्यादा यमी आया है। तो अब इसे हम कर लेते हैं सर्व। आप देख सकते हैं, इसे देखते ही मुंह में पानी आ रहा है ना, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बने हैं ये। इसके ऊपर से आप चाहे तो चॉप किए हुए थोड़ी सी बारीक ये जो हम प्याज हैं, टमाटर हैं, हरी मिर्ची और ऊपर से डाल सकते हैं। साथ ही इसमें नींबू निचोड़ दीजिए, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनते हैं। तो ये तो हमारे बन चुके हैं छोले, बहुत ही ज़्यादा यमी से। आपको मेरी recipe कैसी लगी प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट कीजिएगा, और वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा ज़्यादा से ज़्यादा, एंड सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल ना जाए। And thanks for watching.